नमस्कार, हटेला न्यूज में फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए बढ़ते हैं आज की सुर्खियों की ओर। चीन के विशेषज्ञ जी अंगताओ ने चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग को दी चेतावनी, अगर आप भारत और चाइना के बीच अगर इसी प्रकार की गतिरोध रखना चाहते हैं तो हमारा देश बद से बदतर हो जाएगी। क्या है खबर, आइए विस्तार से जानते हैं। लेकिन उससे पहले अभी तक आपने मेरा हटेला न्यूज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दे, साथ ही बेल आइकन बटन को दबा दे ताकि मेरे नए से नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये खबर है, चीन के एक विशेषज्ञ ने चीन के राष्ट्रपति को एक चेतावनी दी, कहा कि तेरह आज से तेरह महीने पहले कि पूर्वी लद्दाख का वो गलवान घाटी, जहां पर इंडिया और पाकिस्तान के दो देशों के मुल्क, दो देशों के आर्मी, दो देशों के लोग हमेशा बहुत ही खुशी हंसी खुशी भाईचारे से रहा करते थे। लेकिन आखिर वो कौन सी वजह हो गई कि वो गलवान घाटी पर दोनों देशों की आर्मियों की खून की नली बह गई, दोनों एक दूसरे के जान के प्यासे हो गए। और इंडिया और चाइना जो एक दूसरे का हर सुख दुख में साथ देने वाला मुल्क था, वो आखिर एक दोनों का जान का दुश्मन, एक दोनों का दुश्मन क्यों बन गया और कैसे बना? बना ऐसे क्योंकि चीन के कुछ जो आर्मी है वो भारत के गलवान घाटी में लगभग आठ किलोमीटर अपने आर्मी तोप सारे चीज लेके घुस गए। भारत की सरकार को इस बात की बर्दाश्त नहीं हुई, उन्होंने चीन पर हमला बोलना शुरू कर दिया और चीन के लोग और भारत के लोग उसमें अफरा तफरी बात करना शुरू किए, जिससे कि चीन के लोग बौखला गए। वहाँ की एक विशेषताओं ने कहा है कि आखिर चीन वो गलवान वो घाटी है जहां पर दोनों देशों की बॉर्डर होती है, दोनों देश काफ़ी अच्छे खुशम खुर्रा से रहते थे, लेकिन अब वहां की स्थिति ठीक नहीं है क्योंकि दोनों देशों के व्यक्तियों को वहां पर जान की हमेशा डर रहता है कि कहीं हम किसी का गोलियों का शिकार ना हो जाए। हमारे भारत देश के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा है कि आखिर वो जगह जो हमेशा भारत और चाइना के भाईचारे का नारा देते थे, हर सुख दुख में साथ होते थे, हर प्रकार का कारोबार व्यापार हुआ करता था, लेकिन आज वो गलवान घाटी और वो चाइना हमारा देश का दुश्मन बना हुआ, अगर ये ऐसे ही बना रहा तो फिर से गृह युद्ध हो सकता है। और चीन के एक विशेषज्ञ ने चीन के राष्ट्रपति को कहा कि अगर आप ऐसा ही गतिरोध में रहें, प्रतिरोध में रहें, तो भारत ऐसे भी अमेरिका का स्क्वाड का मेंबर हो गया है, साथ में नेपाल, जापान भी अब उसका ये स्क्वाड हो गया है। अगर इसी प्रकार हम अगर अपने आप में गतिरोध करते रहें तो भारत, चीन और जापान अमेरिका का मेंबर बने हुए हैं, उनके साथ करेंगे और चीन को इसका बुरा खामियाजा भुगतना पड़ेगा। ये बात वहाँ के विशेषज्ञ ने Xi Jinping को कहा। शी जिनपिंग ने कहा कि अगर ऐसी हालात रही तो हम दोनों देश एक दूसरे के काबिल नहीं होंगे। उन्होंने एक पत्रकार संवाददाता ने उन्होंने कहा कि हम नई दिल्ली में मुलाकात करके फिर से भारत के साथ एक अच्छे समझौते की ओर आगे बढ़ेंगे ताकि चीन और भारत का रिश्ता फिर से सुदृढ़ हो सके, अटूट हो सके और हम एक दोनों देशों के आने जाने का हर संभव रास्ता आसान हो सके। क्या लगता है इस न्यूज़ को सुनने के बाद आप अपनी राय विचार कमेंट बॉक्स में हमें साझा करें, बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।